सेमी कंड़क्टर डायोड जिसका संकेती है पर ओम का नियम लागू नहीं होता ओम का नियम ये कहता है कि परतिरोत में बहने वाली धारा उस पर लगाएगे EMF के समनुपाती होती है अर्थाथ V-Proposional I तो हम यहाँ पर देखेंगे कि V-Proposional I एक तो resistance के लिए और एक diode के लिए डायोड के लिए और resistance के लिए यह resistance के लिए और डायोड के लिए V-Proposional I तो हम देखेंगे कि diode पर ओम का नियम लागू नहीं होगा इसके लिए यह परिपत है, डायोड है, डायोड के समना अंतर में वोल्ट मीटर लगा हुआ, स्रेनिकर में एम्पेर मीटर फिर धारा जारी है या नहीं जारी है उसके लिए LED और फिर resistance और रेजिस्टेंस के अक्रोस वोल्ट मीटर और यह हम नहीं लगाया हुआ है यह हमारा जो है परिपत है, डायोड, डायोड से लाल रंग कतार एम्पेर मीटर में गया, वोल्ट मीटर में गया और वोल्ट मीटर से जो तार आया नीले रंग कतार, वो डायोड के यहां लग गया और यहीं से एक लाल तार एम्पेर मीटर में चला गया एम्पेर मीटर से पीला तार LED पर चला गया LED से जो तार निकला वो रिजिस्टेंस पर चला गया और रिजिस्टेंस के एक्रोस लाल और काड़ितार वोल्ट मीटर पर लग गया और रिजिस्टेंस को यहांसे negative supply देथी, diode पर यहांसे positive supply देथी अब हम जो है जब धारा देते हैं यहांसे यहां से मने दारा देदी यह हमने मिली एंपियर में इसको एंपियर में सेलेक्ट किया है तो यह हम मिली एंपियर लिखा हुआ है तो अभी यह धारा प्रवाइत हो रही है यहां पर LED अभी जल रही है हम अभी बिजली बंद करेंगे तो LED बंद हो गई और यह LED अभी चल रही है तो जब LED glow रही है इसका मलब धारा forward bias में भी चल रही है डायोड में से तो डायोड के across जो voltage drop है वो है 0.7 डायोड पर voltage drop है 0.7V और धारा जो चल रही है वो है 21.3 mA 21.3 mA रजिस्टेंस पर जो voltage drop हो रहा है वो है 21V यहां हम देख रहे है 21V drop हो रहा है रजिस्टेंस पर 21V और धारा चल रही है 21.3 mA यह reading हमने यहां पर लिख ली डायोड पर 0.7 voltage drop हो रहा है धारा चल रही 21.3 mA पर रजिस्टेंस पर 21V और धारा चल रही 21.3 mA क्योंकि धारा दोनों में समान चल रही है अब हम voltage कम करते हैं 21 की बजाए हम कम voltage दे देते हैं तो धारा चल रही 15.7 mA डायोड पर voltage drop हो रहा है 0.687 और रजिस्टेंस पर voltage drop हो रहा है 15.6 V यह हम reading में यहां लिख लेते हैं रजिस्टेंस पर voltage drop हो रहा है 15.6 V धारा चल रही है 15.7 mA डायोड पर voltage drop हो रहा है 0.687 V और धारा चल रही है 15.7 mA अब हम voltage को और कम करते हैं हमने voltage कम कर दिये डायोड पर 0.657 V ड्रोप हो रहा है 12.8.3 mA चल रही है और रेजिस्टेंस पर 8.3 V ड्रोप हो रहा है यह रेडिंग हम यह पर लिख लेते हैं डायोड पर voltage drop हो रहे हैं 0.657 V धारा चल रही है 8.3 mA और रेजिस्टेंस पर voltage drop है 8.3 V और धारा चल रही है 8.3 mA तो यहां यह सिद्धो रहा है कि रेजिस्टेंस में बहने वाली धारा लगाएगे voltage के समनों पाती है यहां धारा भी 21 mA voltage 21 V धारा 15 mA 15.7 mA voltage भी 15.6 V है धारा 8.3 mA voltage भी 8.3 V है तो बहने वाली धारा लगाएगे voltage के समनों पाती है प्रती रोध पर अब हम डायोड उपर देखते हैं कि जब धारा ती 21.3 mA थी तब भी डायोड पर 0.7 voltage ड्रोप हो रहे हैं 15.7 mA जब धारा जारी है तो भी जो है 0.687 यानि लगबग 0.7 voltage ड्रोप हो रहे हैं और जब धारा कम करती है हमने 8.3 mA तब भी डायोड का एक रोज 0.657 वोल्ट ड्रोप हो रहे हैं इससे यह सित होता है कि डायोड पर ओम का नियम लागू नहीं होता जब हम डायोड को reverse बायस में कर लेते हैं forward बायस में डायोड पर 0.7 ड्रोप होते हैं forward बायस में 0.7 वोल्ट ड्रोप होते हैं अब हम डायोड को reverse बायस में कनेक्ट कर लेते हैं यह जो डायोड है इसको हम reverse बायस में कनेक्ट कर लेते हैं तो हम इस डायोड को निकाल के और इसकी direction बदल देते हैं तो हम देखते हैं कि इसमें से धारा प्रवाइद नहीं होगी voltage दे दिये मैंने इस पर तो हम देखते हैं कि इस diode पर 9.4 volt ड्रोप हो रहे है ampere meter में धारा नहीं चल रही resistance पर भी कोई voltage दो अपने हो क्योंकि resistance पर voltage आने पर ही धारा प्रवाइद होती है मैं voltage बड़ाता हूँ जब मैं voltage बड़ाता हूँ तो diode पर voltage बड़ रहे हैं परन्तु धारा प्रवाइद नहीं होती है voltage बड़ा के मैं 22 वोल्ट एक ठक ले आता हूँ तो धारा प्रवाइद नहीं होती है तो इस वक्त डायोड रिवर्स बाइद में है और केवल डायोड पर voltage ड्रोप हो रहे हैं धारा प्रवाइद नहीं हो रही और resistance पर भी voltage ड्रोप नहीं हो तो रिवर्स बाइद में जब हमने डायोड की दिशा बदल दी यहां हमने डायोड की दिशा इस तरह से जब हमने बदल दी तो इसे हम रिवर्स बाइद केते हैं और इस वक्त डायोड पर 22.1 वोल्ट हमने दे दिया एमपेर मिटर में धाराद 0 है LED नहीं जल रही है और रेजिस्टन्स पर वोल्टेज ड्रॉप 0 है 0 वोल्ट LED नहीं जल रही है एमपेर मिटर में दाराद 0 सारा वोल्टेज डायोड की एक्रोज ड्रॉप हो रहा है तो अभी डायोड रिवर्स बाइद में है जब डायोड फॉरवर्ड बाइद में था तब डाइड पर 0.7 विल्टेज ड्रॉप और है थे तो इस तरह से हमने ये सिद्ध किया कि सेम इंडेक्टर पर ओम का नियम लगू नहीं होता